दोस्तों, इस वीडियो में हम चार स्टॉक साथ में डिस्कस करने वाले हैं। आज हम आईटीसी को डिस्कस करेंगे, साथ में हम irctc को डिस्कस करेंगे और हम आईआरएफसी को भी डिस्कस करेंगे। एक और कंपनी को डिस्कस करने वाले जो बहुत ही ज़बरदस्त डिविडेंड देने जा रही है। आईटीसी की बात करें तो इन्होंने अपना क्वार्टर थ्री का रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है। काफ़ी ज़बरदस्त रिजल्ट है और इस रिजल्ट के बाद अलग अलग ब्रोकरेज हाउस की बाय के कॉल निकल के आ रहे हैं। स्टॉक आप देख सकते हो कि काफ़ी मजबूत है, लगातार नई हाई बना रहा है और काफ़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ जा रहा है। आने वाले समय में क्या इसके टारगेट रह सकते हैं और क्या इस समय में आईटीसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि गिरते बाजार में यही अकेला स्टॉक है जो दौड़ते हुए आपको दिखाई देता है। दूसरी तरफ irctc, जिसका जल्द हमारे सामने रिजल्ट भी आने वाला है और कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है irctc. irctc यही स्टॉक जिसने लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्प्लिट के समय, जब स्प्लिट के समय ये रॉकेट की गति से दौड़ा था, उसके बाद में पिछले साल भर से स्टॉक ने कोई अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई, लेकिन इसका बिजनेस मोनोपोली है, काफ़ी शानदार कारोबार है, प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है, तो क्या दाव लगाना चाहिए। आईआरएफसी की बात करें तो बजट निकल चुका है और बजट के बाद शेयर में हमें कोई तेजी देखने को नहीं मिल रही, तो क्या जल्दी यहाँ पे फिर से तेजी की संभावना बनेगी या स्टॉक नीचे की तरफ जाएगा। वैसे तो देखिए स्टॉक ने पिछले दिनों काफ़ी अच्छा रिटर्न दे दिया है, लेकिन एक नई ट्रिगर का इंतजार करा है स्टॉक, क्या रिजल्ट के बाद वो ट्रिगर मिल सकता है, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आईटीसी की बात तो भी तीन बजे के आसपास का टाइम है, स्टॉक 383 पर है, जहां पे 0.84% की तेजी है। अब ये कम तेजी बनने के पीछे वजह कि बाजार में गिरावट का माहौल बना हुआ है, दबाव काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से तेजी बन नहीं पा रही है। वैसे अगर आप देखें तो इंट्राडे में 388 का इसने हाई भी बनाया, तो काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है। पिछले सिर्फ पाँच दिन की बात करें स्टॉक में हमने 11.5% की ज़बरदस्त तेजी देखी, यानी 344 का जो स्टॉक था वो इस समय 383 पे चला गया है, यानी रिजल्ट के बाद स्टॉक तेजी से दौड़ना शुरू हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हो कि काफ़ी शानदार इस बार आंकड़े रहे, जहाँ पे देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कमाल किया सितंबर क्वार्टर में, यानी पिछले क्वार्टर टू में इसका जो सेल्स था वो seventeen thousand one hundred eight rupees के आसपास था, इस बार दिसंबर क्वार्टर में वो seventeen thousand seven hundred five rupees के आसपास पहुंच गया है। इसके अलावा अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो क्वार्टर टू में जहाँ पे six thousand two hundred fifty nine rupees के आसपास था, वो इस समय six thousand seven hundred five rupees के आसपास पहुंच गया है। और इस बार अदर इनकम भी बढ़ी है, पिछली बार four hundred fifty five rupees के आसपास थी, इस बार वो five hundred ninety five rupees के आसपास पहुंच गई है। नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो पिछले क्वार्टर में क्वार्टर टू में four thousand six hundred eighty two rupees का टोटल प्रॉफिट था, वो इस बार फाइव थाउजेंड एटी रुपीज़ को क्रॉस कर गया है, यानी ज़बरदस्त तरीके से प्रॉफिट बढ़ रहा है और लगातार पिछले कई क्वार्टर से हम देख रहे हैं कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। ईपीएस में वृद्धि हो रही है, यहाँ पे देख सकते हो जून क्वार्टर में जो 3.56 रुपीज़ का ईपीएस था वो 4.03 रुपीज़ तक पहुंच गया है, यानी फंडामेंटली तो कंपनी मजबूत है ही, रिजल्ट के दम पे कंपनी कारोबार अच्छा कर रही है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ग्लोबल ब्रोकरेज हाउस जेफरीज ने इसमें बाइक की कॉल दी है, इन्होंने उसका टारगेट रखा वो 450 का रखा हुआ है और इनका कहना है कि इस बार क्वार्टर थ्री में सिगरेट का बिजनेस का जो वॉल्यूम है उसमें 6% की अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिली है सीएजीआर के हिसाब से। इस, इसके अलावा जो एफएमसीजी का बिजनेस है वो काफ़ी शानदार कर रहा है।
और इस हिसाब से देखें तो आने वाले समय जिस तरह से इनका बिजनेस तेज़ी से बढ़ रहा है, पेंडेमिक दौर के बाद में रिकवरी काफ़ी अच्छी रही है, तो आने वाले समय ये 450 का टारगेट बहुत ईजिली अचीव कर सकता है। तो जेफरीज की तरफ से इसका 450 के टारगेट के साथ खरीदारी की सलाह दी गई है। इसके अलावा एंटिक स्टॉक ब्रोकिंग की बात करें, उन्होंने भी यहाँ पे बाइक की कॉल दी गई है और उनके हिसाब से ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है। उन्होंने यहाँ पे रिकमेंड किया है क्योंकि इनका जो पेपर का बिजनेस और एफएमसीजी का बिजनेस, होटल का बिजनेस, सारा का सारा मिक्स बिजनेस काफ़ी अच्छा कर रहा है। और इस तरह से देखें तो ये क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में हमने देखने को क्लियरली मिला है कि कंपनी बिल्कुल पट, पटरी पे है और आने वाले समय डेफिनेटली और अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो एंटिक स्टॉक ब्रोकिंग ने इनके जो पहले का जो टारगेट था 419 का, उसको रिवाइज करके टारगेट को 435 का कर लिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि टारगेट इसका बढ़ चुका है, जो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर है। इसके अलावा एडलवाइज ब्रोकिंग फर्म की तरफ से देखें तो इसकी बाई की रेटिंग है और इन्होंने इसको टारगेट रखा वो 450 का रखा है। उनके हिसाब से कारोबार काफ़ी अच्छा है और इस समय बिल्कुल आईटीसी में निवेश करना चाहिए। इसके अलावा देखें तो नोमुरा ने भी इसके टारगेट को रिवाइज कर दिया। पहले 440 का टारगेट रखा था, उसको बढ़ा के अब इस बार 455 पर कर दिया है। तो लगातार आप देख सकते हो कि जितने भी ब्रोकरेज हाउस है वो लगातार टारगेट को बढ़ाने लगे। इसका मतलब जल्दी यहाँ पे नई तेजी की शुरुआत हो सकती है और ये मौका है, इसमें खरीदारी आपको करनी चाहिए। इस बार जो सरकार ने टैक्स में बढ़ोतरी की है वो सिगरेट के, वो बहुत ही मिनिमम है और इस वजह से इसका कोई इफेक्ट निगेटिव देखने को नहीं मिला है। और आप देख सकते हो कि दूसरा इनका जो होटल का बिजनेस है काफ़ी कमाल कर रहा है। सारी की सारी जो टेंशन थी वो खत्म हो चुकी है कोरोना की। ऐसे में इस समय होटल के बिजनेस में कमाल हो रहा है। इसके अलावा पेपर बिजनेस भी काफ़ी अच्छा है और एफएमसीजी में तो इंडिया की सेकंड नंबर की सबसे बड़ी कंपनी है हिंदुस्तान यूनिलीवर के बाद में, और लगातार बहुत सारे नए प्रोडक्ट भी लॉन्च किए जा रहे हैं। तो ऐसे में नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर आईटीसी में निवेश करना चाहिए। यहाँ पे जेएम फाइनेंशियल सर्विस की तरफ से भी इसकी टारगेट 440 की दी हुई है और बाइक की कॉल है। इसके अलावा मॉर्गन स्टैनली ने इसकी 415 की कॉल दी है। तो लगातार आप देख सकते हो जितने भी ब्रोकरेज हाउस है वो इसमें खरीदारी की सलाह दे रहे हैं। अब हम चलेंगे irctc की तरफ। स्टॉक 635 पर है, जहाँ पे 1.26% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। कंपनी अब अपना रिजल्ट देने जा रही है। 9 फरवरी को हमारे सामने रिजल्ट होगा। आप देख सकते हो गुरुवार को इसका रिजल्ट आएगा और यहाँ पे देख सकते हो कि कंपनी डिविडेंड भी इस बार ऐलान करेगी, ये कंपनी का कहना है। कंपनी का पिछला कारोबार देखें तो काफ़ी शानदार है। सितंबर 2021 में जहाँ पे इनका 405 करोड़ का जो रेवेन्यू था वो सितंबर 2022 में बढ़ के 806 करोड़ तक पहुंच गया है, लगभग दुगुना हुआ है रेवेन्यू। इसके अलावा प्रॉफिट को देखें तो सितंबर 2021 में जहाँ पे 159 करोड़ के आसपास था वो सितंबर 2022 में बढ़ के 226 करोड़ के आसपास पहुंच गया। यानी हम आशा करेंगे इस बार रिजल्ट और भी शानदार रह सकता है। नेटवर्थ लगातार बढ़ रहा है। सितंबर 2021 में जहाँ पे one thousand six hundred thirty one crore के आसपास था वो सितंबर 2022 में बढ़ के two thousand two hundred thirty eight crore के आसपास पहुंच गया है। इसके अलावा देखें तो irctc ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है। अब यहाँ पे irctc ने अपने रेलवे के जो भी यात्री है उनके लिए एक बहुत ही शानदार सर्विस शुरू कर दी है। यानी अगर वो मील का ऑर्डर करना चाहते हैं तो अब irctc के व्हाट्सअप नंबर के माध्यम से ही ये अपना ऑर्डर कर पाएंगे। अब उनको वेबसाइट पे जाने की जरूरत नहीं, बल्कि सीधा व्हाट्सअप के ऊपर जाके अब ऑर्डर कर पाएंगे मील के लिए।
तो काफ़ी शानदार सर्विस शुरू कर दी IRCTC ने, इससे इसका बिजनेस भी बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा IRCTC ने एक ज़बरदस्त और डिसीजन लिया है। जैसे कि आपको पता है अलग अलग टूर ऑर्गेनाइज करती है कंपनी। अभी अभी दुबई के लिए एक बहुत ही शानदार टूर इन्होंने ऑर्गेनाइज किया है, जिसकी वजह से इनके रिवेन्यू में एक अच्छी खासी बढ़ोतरी हो सकती है। ये ग्यारह मार्च दो हज़ार तेईस से शुरू होगा इनका टूर। इसके अलावा आने वाले वैलेंटाइन डेज को देखे हनीमून कपल के लिए भी एक बहुत ही ज़बरदस्त गोवा का टूर इन्होंने ऑर्गेनाइज किया, जिसकी वजह से इनकी रिवेन्यू में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हो सकती है। तीन दिन और चार नाइट का ये पैकेज है, तो कुल मिला के शानदार पैकेज ऑर्गेनाइज किया जाए, जिसकी वजह से इनका बिजनेस आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और मुझे लग रहा है कि इस रिजल्ट में तेजी की संभावना और बनेगी, क्योंकि रिजल्ट बेहतर रह सकता है। और तो ये मौका है आपको IRCTC में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि जो इसका रेलवे कैटरिंग और ई टिकट बुकिंग का जो बिजनेस है, ये एक तरह से इनका मोनोपोली बिजनेस है। चलते हैं IRFC की तरफ। स्टॉक फिलहाल थर्टी पॉइंट फाइव जीरो पर, जहाँ पे two point zero nine percent की गिरावट है। काफ़ी दबाव देखने को मिल रहा है स्टॉक के अंदर। और ये आप देख सकते हो इन्होंने रिजल्ट की डेट भी डिक्लेयर कर दी है, तेरह दो दो हज़ार तेईस यानी तेरह फरवरी को इसका रिजल्ट हमारे सामने होगा। रिजल्ट बेहतर रहने की पूरी संभावना है। आप देख सकते हो पिछली बार भी इनके रिजल्ट काफ़ी अच्छे रहे थे। सितंबर दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे four thousand six hundred ninety crore का इनका टोटल रेवेन्यू था, वो सितंबर दो हज़ार बाईस में बढ़ के five thousand eight hundred ten crore के आसपास पहुंच गया। इसके अलावा अगर इनके प्रॉफिट को देखें तो सितंबर दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे one thousand five hundred one crore के आसपास था, वो सितंबर दो हज़ार बाईस में बढ़ के one thousand seven hundred fourteen crore के आसपास पहुंच गया। तो इस बार भी रेवेन्यू प्रॉफिट डेफिनेटली बढ़ सकता है। प्राइस में दबाव के पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि इस बार बजट के दौरान ऐलान किया गया है कि इस साल IRFC कोई भी नया कर्ज नहीं लेगी, यानी कोई भी बॉन्ड्स के माध्यम से या फिर और किसी तरीके से कोई भी फंड नहीं लेगी। और इसके पीछे वजह बताई गई कि रेलवे ने इस बार देखा है कि ऑलरेडी IRFC के पास सफिशिएंट फंड है, जिससे वो आने वाले समय में रेलवेज की कंपनियों को फंड प्रोवाइड कर पाएंगे। एक दूसरी और बड़ी वजह है कि इस बार रेलवे खुद जो इनकी दूसरी कंपनियां उसमें से अपनी हिस्सेदारी बेच के जो पैसे जुटा रहे हैं उसके माध्यम से ही रेलवे के लिए जो खर्च है उसको पूरा किया जाएगा। तो इस तरह से देखें तो लोगों को लग रहा है कि इस बार IRFC का काम कम रह सकता है और इस वजह से इसकी प्रॉफिट में कमी रह सकती है और इस वजह से थोड़ा सा दबाव देखने को मिला है। लेकिन आपको एक ध्यान रखना चाहिए कि IRFC का ऑलरेडी खर्च बिल्कुल नहीं है, क्योंकि एक तो सिर्फ थर्टी सेवन एम्प्लॉइज है जो कंपनी को ऑपरेट कर रहे हैं, इसके अलावा होटल अशोका से बिजनेस चल रहा है, तो खर्च बिल्कुल है नहीं और टैक्स इनको पे करना नहीं है सरकार को, इसलिए डरने की कोई बात नहीं। इसमें आपको जितना हो सके निवेश करना चाहिए। मुझे लग रहा है कि इसमें जल्दी ही एक बड़ी तेजी का दौर शुरू होने वाला है। फिलहाल IRFC एक ट्रिगर का इंतजार करा और ये ट्रिगर इनको रिजल्ट के माध्यम से मिल जाएगा। जैसे ही रिजल्ट बेहतर आएगा उसके बाद में एक तेजी का दौर शुरू होगा। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके IRFC में निवेश करना चाहिए। वैसे अगर आप देखें तो सरकार इस बार रेलवे पर बहुत सारा खर्च कर रही है और ऐसे में IRFC का काम जरूर बढ़ेगा। यहाँ पे देख सकते हो यूपी के बाद अब एमपी को सबसे शानदार यहाँ पे सौगात दी गई है रेलवे में। आप देख सकते हो करीब thirteen thousand six hundred seven crore का इस बार बजट में इनको रेलवे स्टेशन के मॉडर्नाइजेशन के लिए एक तरह से अनाउंस किया गया। मध्य प्रदेश के लिए इतनी बड़ी रकम यहाँ पे पास की गई है। तो लगातार सरकार की तरफ से जो इस बार बजट बढ़ाया गया उसका सीधा फायदा इन सारे के सारे स्टेट को हो रहा है। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके आपको IRFC में निवेश करना चाहिए। अब हम चलेंगे उस स्टॉक की तरफ जो आपको बहुत ही ज़बरदस्त डिविडेंड देने जा रही है। तो बात करें हम टीवी टुडे नेटवर्क लिमिटेड की। स्टॉक की प्राइस 303 के आसपास है, जहाँ पे 6.26% की बम्पर तेजी है और इसके पीछे वजह है कंपनी की तरफ से ऐलान किया गया ज़बरदस्त डिविडेंड। यहाँ पे देख सकते हो इसकी अनाउंसमेंट डेट है तेरह एक दो हज़ार तेईस।
कंपनी 1340 परसेंट का बम्पर डिविडेंड डिक्लेयर कर चुकी है, यानी पर शेयर 67 रुपए का डिविडेंड। यानी ये बहुत बड़ी चौंकाने वाली बात है, जिस कंपनी की प्राइस 304 के आसपास यानी 304 का शेयर, लेकिन डिविडेंड सड़सठ रुपए का, ये एक तरह से देखें तो आपके लिए बोनस के बराबर है। और इसी वजह से इसमें एक ज़बरदस्त तेजी का दौर शुरू हो चुका है। इसकी एक्स डेट है तेरह दो दो हज़ार तेईस, तो तेरह तारीख के पहले अगर आपके demate account में शेयर आ जाते हैं तो बिल्कुल आपको भी ये डिविडेंड मिल सकता है। तो आपको डिविडेंड का फायदा उठाने के लिए इसमें निवेश करना चाहिए, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त डिविडेंड है। सड़सठ रुपये का डिविडेंड दो सौ नब्बे रुपये के शेयर में कुछ कम नहीं होता है, तो निवेश बिल्कुल आपको करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक।